Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi career point. तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज जो हमारी चल रही थी उसका पार्ट 87 है और इसमें भी देखेंगे सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण 20 Mcqs को। देखिए, सामान्य हिंदी का पोर्शन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ग्रुप सी के एग्जाम्स के लिए और आपको बहुत ध्यान देना और बहुत ही बारीकी से क्वेश्चन को समझते हुए एग्जाम हॉल में आंसर भी करना आगे, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ, हिंदी जो विषय है वो आपका समझने वाला विषय है। रटने के बाद आप सोचते हैं कि हिंदी में मैं मैक्सिमम स्कोर कर लूँगा, तो आप बिल्कुल गलत हैं, ठीक है। तो हिंदी के चैप्टरों को समझने की कोशिश करें और साथ ही चैनल पर जो अन्य टेस्ट सीरीज आ रही हैं, यूके जी के टेस्ट सीरीज है और जी के वाली टेस्ट सीरीज है, साथ ही परीक्षा वाली महाकुंभ, इन सभी को फॉलो करें, ओके। तो चलिए शुरू करेंगे आज पार्ट 87। इसमें भी क्वेश्चनों को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है देखिए आपके सामने, जब कोई सरकारी पत्र, ज्ञापन या कार्यालय ज्ञापन एक साथ अनेक प्रेषितियों को भेजा जाए तो उसे क्या कहा, कहा जाता है? यानी कि किसी भी सरकारी पत्र को या ज्ञापन को या कार्यालय ज्ञापन को एक साथ अनेक प्रेषितियों को भेजा जाए, ठीक है, यानी कि बहुत से अधीनस्थ कर्मचारियों को, कार्यालयों को भेजा जाए तो इसको बोला जाता है सर्कुलर, यानी कि ऑप्शन डी इसमें सही आंसर रहेगा, परिपत्र, ओके। तो ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल सही है, वेरी इंपॉर्टेंट। और परिपत्र को एक पत्र और कहते हैं, क्या पत्र बोलते हैं? गश्ती पत्र। कभी क्वेश्चन बन सकता है इनमें से कि, किस पत्र को गश्ती पत्र कहा जाता है, तो परिपत्र को ही गश्ती पत्र कहा जाता है, ठीक है। अगला है देखिए, जब एक अधिकारी दूसरे अधिकारी को व्यक्तिगत नाम से पत्र लिखता है तो उसे क्या कहा जाता है? व्यक्तिगत नाम से, यानी कि मैं कोई एक अधिकारी हूँ, मैं ग्राम विकास अधिकारी हूँ, आप भी ग्राम विकास अधिकारी हो, और मैं अपने व्यक्तिगत नाम से आपको पत्र लिखता हूँ, तो इस पत्र को किस कैटेगरी में रखते हैं, ठीक है। तो इसको बोला जाता है डेमी ऑफिशियल लेटर या सेमी ऑफिशियल लेटर, यानी कि ऑप्शन बी अर्धशासकीय पत्र, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो जैसे अर्धशासकीय पत्र का क्या उद्देश्य होता है, कभी क्वेश्चन बन जाता है, तो इसका उद्देश्य होता है सरकारी जो कार्य होते हैं ना उनमें तत्परता लाने के लिए, ठीक है, ता, ताकि जल्दी से जल्दी या किसी विशेष बात के लिए मैं अपने जो कलीग है उसका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ तो तब मैं उसको पत्र लिखूंगा, यार भाई ऐसा ऐसा है ऐसा ऐसा है, ठीक है। तो ये आपस में लिख सकते हैं हम, इसको बोलते हैं डेमी ऑफिशियल। संक्षेपण मूल पाठ से कितने शब्दों में लिखना चाहिए, यानी कि समरी राइटिंग की यहाँ पे बात हो रही है। अगर आपने किसी भी एग्जाम का मेंस दिया हुआ है तो वहाँ पे आपका समरी राइटिंग आती है, ऐसे में आपको एक गद्यांश दिया जाता है, उसमें से आपको समरी बनानी होती है और ये हमेशा वन बाई थ्री में लिखी जाती है, ठीक है। मूल पाठ का एक तिहाई होता है ये, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, एक तिहाई शब्दों में, ठीक है। जैसे कि आपको 100 शब्दों का गद्यांश दे दिया है, अगर उसको आपका संक्षेपण लिखना है तो कितना हो गया, इसका वन बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है, यानी कि थर्टी थ्री वर्ड्स होने चाहिए अप्रॉक्स थर्टी फोर तक।
हिंदी में ध्वनियों के कितने प्रकार होते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन आ गया। देखिए, हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की हैं, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हिंदी वर्णमाला की अगर हम बात करें तो इसमें ध्वनियाँ दो प्रकार की होती हैं, ठीक है। एक होता है स्वर, जो कि स्वतंत्र ध्वनि होती है, दूसरा हमारा होता है व्यंजन, जो कि स्वरों के योग से ही बनते हैं। हर व्यंजन स्वर के योग से बना है, जिसमें अस्वर आता है हमेशा, ध्यान रखेंगे। लेकिन स्वर जो होते हैं, जितने भी स्वर हैं वो स्वतंत्र वर्ण होते हैं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। स्वर क्या होते हैं? स्वतंत्र वर्ण होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है मात्रा के आधार पर स्वर के कितने प्रकार होते हैं। अभी तो ध्वनि के आधार पर यहाँ पे पूछा वर्णों के बारे में, तो मात्रा के आधार पर स्वर के प्रकार पूछे जाते हैं, तो फिर ये हो जाएगा ऑप्शन ए, दो प्रकार के। मात्रा के आधार पर स्वर दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहला होता है ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वर या लघु स्वर, इन्हीं को कहा जाता है, एक ही बात है। दूसरा होता है दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर या गुरु स्वर, ठीक है, दीर्घ या गुरु एक ही बात है। यानी कि जो ह्रस्व स्वर होते हैं चार होते हैं, कौन कौन से? अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये ह्रस्व स्वर होते हैं। जबकि दीर्घ स्वर कौन कौन से होते हैं? तो ये होते हैं आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, और जो हमारा ये आगत वाला आ होता है, ठीक है, ये हमारा क्या है, दीर्घ स्वर है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जैसे कि ऑफिस में हम यूज करते हैं ना इसको, तो ये दीर्घ में आते हैं। और देखिए दीर्घ स्वरों में ही कुछ स्वर ऐसे हैं जो संयुक्त स्वर कहलाते हैं, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। संयुक्त स्वर कौन कौन से होते हैं? ए, आई, ओ, औ, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलिए ये हो गया मात्रा के आधार पर स्वर। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिह्वा के आधार पर स्वर के कितने प्रकार होते हैं, यानी कि जिह्वा, जब हम स्वरों का उच्चारण करते हैं तो उसमें जिह्वा के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है, तो ये तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। इसमें पहला होता है आपका अग्र स्वर, जिह्वा के आधार पर अग्र स्वर। तो अग्र स्वर में कौन कौन से होते हैं आपके ध्यान से देखिए, ई होती है, बड़ी ई होती है, ठीक है, ए होता है और आई होता है, ये हमारे अग्र स्वर हैं। और दूसरा होता है मध्य स्वर, मध्य स्वर में केवल एक वर्ण रखा जाता है, अ। और उसके बाद होता है तीसरा हमारा पश्च स्वर, पश्च स्वर, इसमें आ जाता है आ, उ, उ, ओ, औ, ठीक है, ये पश्च स्वर। यानी कि जिह्वा के आधार पर तीन प्रकार के अग्र स्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर, और जबकि मात्रा के आधार पर स्वरों के दो प्रकार, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर। इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ठीक है, तो पुल्लिंग स्त्रीलिंग के लिए बहुत सिंपल ट्रिक मैंने हमेशा बताई है। इसके आगे आप कोई विशेषण यूज कर लो या पीछे विशेषण यूज कर लो तो आपका काम आसान हो जाता है। देखिए दया, पुल्लिंग की बात कर लेते हैं, दया तो दया यहाँ पे नहीं होगा, दया तो नहीं होना चाहिए इसमें, माया भी नहीं होगा, भाषा भी नहीं होगा, आभार जो है इसमें पुल्लिंग है, ठीक है। देखिए आप लगा के देखिए, दया करना अच्छी बात है, अच्छी इकारांत आ रहा है। देखिए हमारी भाषा अच्छी है, हिंदी भाषा अच्छी है, अच्छी भाषा या अच्छा भाषा, अच्छी भाषा सूट कर रहा है ना। माया, माया अच्छी है या माया अच्छा है? माया अच्छी होती है, किसी के लिए भी माया रखना अपने अंदर अच्छी है। आभार में देखो करके देखो, ठीक है, आपका आभार बोलते हैं, आपकी आभार तो नहीं बोलते ना, आपका आभार व्यक्त करते हैं। कोई भी बोले तो आपकी आभार व्यक्त करते तो कभी नहीं बोलते हम, ई आता ही इकारांत में स्त्रीलिंग हो जाता। तो ऐसे आपको विशेषण लगा के इनके आगे पीछे सॉर्ट आउट करना है।
निम्न में से कौन सा स्त्रीलिंग है? फिर देखिए क्वेश्चन बन गया, वही ट्रिक इसमें देखते हैं हम, ठीक है ठीक है। तो इसमें भी ऑप्शन डी जो है सभा, वो स्त्रीलिंग हो जाएगा। सभा अच्छी थी, सभा अच्छा था तो नहीं बोलते ना, अच्छी सभा बोलते हैं, अच्छा सभा नहीं बोलते। बाकी आप देख सकते हैं चंदन अच्छा था, घर अच्छा था, पत्ता अच्छा है, ठीक है। तो मैंने विशेषण लगा के देख लिया सभी, सभा जो है इसमें स्त्रीलिंग आ रहा। सदानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? तो सदानंद बहुत सिंपल है ये क्वेश्चन। तो सदानंद का जो संधि विच्छेद होता है ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। सत धन आनंद, सदानंद, इसमें कौन सी संधि हो रही है? तो व्यंजन संधि हो रही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? तो उपसर्ग आपको पता ही है दोस्तों, ऐसे शब्दांश होते हैं जो शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं और अर्थ बदल देते हैं। अब बात की जाए अध्यक्ष में, तो यहाँ पे देखिए गलत है जितने भी दिए गए हैं। अभी दिया है यहाँ पे, अभी नहीं होना चाहिए था, या अधि होना चाहिए था। अध्यक्ष में अधि उपसर्ग होता है, ठीक है, ध्यान से नोट कर लीजिए, अध्यक्ष में अधि उपसर्ग होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दस क्वेश्चन हो गए दोस्तों। आप हमारे ग्रुप सी के पचास प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं एप्लीकेशन पे, इनको भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। आपको एप्लीकेशन के लिंक पे जाना अगर तक अभी तक नहीं किया आपने ज्वाइन तो कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है आगामी कनिष्ठ सहायक वीडियो वीपीडीओ और अन्य एग्जामों के लिए फुल लेंथ पचास प्रैक्टिस सेट। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो तत्सम कौन सा नहीं है ये बोला जा रहा है, एंड राइट आंसर हो जाएगा इसका। ध्यान से अगर देखा जाए तो इसमें चार जो है वो तत्सम नहीं होगा भाई, चार का जो तत्सम होता है चतुर्थ होता है वो, ठीक है, बहुत सिंपल है, चतुर्थ चार का। बाकी वचन ठीक है तत्सम है, सलाका तत्सम है, सलाका का तद्भव सलाई होता है, और तिक्त ये भी सही है, ठीक है, तिक्त का तद्भव होता है, तिक्ती होना चाहिए वैसे, तिक्त दिया है, चलो एक ही बात है, तीता। इनमें से कौन सा शब्द विदेशज है? विदेशज या आगत शब्द ऐसे शब्द हैं जो हमने हिंदी में बाहर से लिए हुए हैं। इनमें से विदेशज हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर है देखिए रिक्शा हो जाएगा, इसमें बहुत सिंपल है। जूता, तेंदुआ, नौ, ठीक है, तो नौ जो है तत्सम शब्द है, जूता और तेंदुआ क्या है हमारा, ये देशज शब्द है, जबकि रिक्शा है हमारा विदेशी शब्द जो कि जापानी भाषा का शब्द है, ठीक है, रिक्शा जापानी भाषा का शब्द है। हिंदी में कुल कितने सर्वनाम हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पे ये नहीं पूछा जा रहा कि सर्वनाम के कितने भेद हैं, सर्वनाम के तो कुल छह भेद होते हैं, ये हमको पता है, ठीक है। कौन कौन सा? पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम और प्रश्नवाचक सर्वनाम। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने होते हैं उनको सर्वनाम कहा जाता है और सर्वनाम के छह भेद हैं। लेकिन कुल कितने सर्वनाम शब्द हिंदी में हैं ये पूछा जा रहा है। तो हिंदी में कुल ग्यारह सर्वनाम शब्द होते हैं। ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर है, ग्यारह। कौन कौन से भाई ग्यारह? तो ये ग्यारह हैं, देखिए, मैं, तू, आप, ठीक है, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन और क्या, ये हो गए हमारे टोटल कितने, ग्यारह। ठीक है, तो ये ग्यारह हिंदी में सर्वनाम होते हैं, नोट कर लीजिएगा। राम सो रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? बहुत सिंपल है। तो देखिए इसमें हो जाएगी हमारी अकर्मक क्रिया। अकर्मक और सकर्मक में थोड़ा माइनर सा डिफरेंस है बस। अकर्मक जितनी भी क्रियाएं होंगी ना, इसमें हमेशा क्रिया का जो फल होगा ना वो कर्ता पे पड़ेगा, करने वाले पे। ठीक है, जबकि सकर्मक में क्या होता है, क्रिया का फल हमेशा कर्म पे पड़ता है। अब राम सो रहा है, यानी कि कौन सो रहा है, सोने की तो क्रिया हो रही है, किस पे हो रही है, राम पे हो रही है सीधे, है ना, कर्म है ही नहीं इस सेंटेंस में, इसलिए क्या हो जाएगा, अकर्मक क्रिया हो जाएगी। वह एक सप्ताह बाद आया, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तो क्रिया विशेषण बताना है इसमें। तो देखिए क्रिया विशेषण वो शब्द होते हैं के हिसाब से देखा जाए तो जो अविकारी भी होते हैं। ठीक है, अविकारी का मतलब क्या है, जिन पर लिंग, वचन, काल आदि का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ज्यों के त्यों रहते हैं वो। तो यहाँ पर देखिए अविकारी शब्द कौन सा है दिए गए सेंटेंस में, तो बाद है वो। तो इसमें जो हमारा क्रिया विशेषण हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, बाद। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए पैटर्न पूरा फॉलो किया जा रहा है, पर्यायवाची विलोम सब दिए जा रहे हैं आपको। ठीक है, जैसा कि UKSSSC पूछता है। तो अनेक का पर्यायवाची बताना है इसमें, अनेक का पर्यायवाची कौन सा होगा, अनेक। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका, अनेक का पर्यायवाची होगा इसमें ऑप्शन बी। ठीक है, मिलिट्री, सेना का पर्यायवाची है। तो अनेक के पर्यायवाची या सेना के पर्यायवाची क्या क्या होते हैं, फौज, वाहिनी, कटक, लश्कर। ठीक है, तो ये हमारे फौज के पर्यायवाची हैं। अगर कभी क्वेश्चन बनता है अग्नि के पर्यायवाची क्या है, तो अग्नि के पर्यायवाची क्या क्या हो जाते हैं, आग, पावक, अनल, हुताशन। घोड़े के पर्यायवाची पूछा जाए तो तुरंग, घोटक, अश्व, हई। और ऐसे अर्जुन के पर्यायवाची अगर पूछे जाए तो अर्जुन के पर्यायवाची क्या क्या हैं, तो ये हमारे हैं धनंजय, पार्थ, भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं ना पार्थ अर्जुन को, गांडीवधारी, भारत, ये भी अर्जुन का ही पर्यायवाची है। ठीक है, तो यहाँ पे अनेक जो शब्द है किसका पर्यायवाची है, सेना का, ऑप्शन बी। पृथ्वी का विलोम बताओ भाई, वेरी सिंपल है। तो पृथ्वी मतलब धरती की बात हो रही है, तो धरती का विलोम क्या हो जाएगा, सिंपल सा है ना, धरती का विलोम क्या हो जाएगा, आकाश हो जाएगा, ऑप्शन ए। तो पृथ्वी का विलोम हो जाएगा आकाश इसमें, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। ठीक है, गोचर का विलोम क्या होता है, गोचर का विलोम हमारा हो जाएगा क्या, अगोचर, पूछा जाता है ना ये भी, लौकिक का अलौकिक। आचार्य शुक्ल के अनुसार छायावाद के प्रथम व प्रतिनिधि कवि कौन है? ये आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल जो हैं वो किसको मानते हैं छायावाद के प्रथम और प्रतिनिधि कवि? तो ये मानते हैं हमारे प्रकृति के चितेरे कवि यानी कि सुमित्रा नंदन पंत को। ऑप्शन डी इसमें सही उत्तर है, सुमित्रा नंदन पंत। निम्न में से कौन सा संयुक्त स्वर है? तो संयुक्त स्वर कौन कौन से हैं, अभी हम बात करते हैं ना संयुक्त स्वर की, बताइए इनमें से कौन कौन से संयुक्त स्वर हैं। अच्छा क्वेश्चन है, संयुक्त स्वर से क्वेश्चन बनता है।
तो इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है। संयुक्त स्वर ये ऐसे स्वर होते हैं जो दो वर्णों के मेल से बनते हैं, दो स्वरों के मेल से बनते हैं। तो जैसे ए है हमारा, अ धन ई का मेल है, ठीक है, तो हमारा ये संयुक्त जो स्वर हो जाएंगे ये हो जाएंगे ए आई ओ औ, ऑप्शन डी इसमें सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन बोलता है जहां बिना कारण के कार्य होना पाया जाए वहां कौन सा अलंकार होता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए अलंकार आपको सब पता होना चाहिए। अलंकार जो है मुख्यतः अलंकार पूछे जाते हैं एग्जाम में। आपका शब्द अलंकार में बात करें तो हमारा अनुप्रास से क्वेश्चन बनता है, श्लेष से क्वेश्चन बन जाता है। अर्थ अलंकार में आते हैं तो हमारे रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और कभी-कभी जो अभी आंसर होगा हमारा विभावना, इससे भी क्वेश्चन बन जाता है। जहाँ बिना कारण के कार्य होना पाया जाता है वहाँ पे विभावना अलंकार होता है। इसका एग्जाम्पल है, देखिए तुलसीदास का एक दोहा मेरे को याद आ रहा है, आ, बिनु पग चले सुने बिनु काना, ठीक है, यानी कि बिना पैर के चलता है और बिना कान के सुनता है, तो बिना कारण के ही कार्य होना पाया जाता है। तो इस तरह के जो हमारे दोहे छंद जो भी होते हैं इनमें कौन सा अलंकार हो जाता है हमारा विभावना अलंकार, ऑप्शन बी इसमें सही है। ओके, तो दोस्तों ये था सामान्य Hindi test series part 87। आशा करता हूँ आपने 20 में से 20 मार्क्स गेन किए होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रुप सी के प्रैक्टिस सेट हमारे एप्लीकेशन पे चल रहे हैं, 50 प्रैक्टिस सेट लगभग पूरे होने वाले हैं ये अब, ठीक है। तो अभी भी अगर आप इन प्रैक्टिस सेट से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से, सेम नाम से है, या आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से। और उसके बाद चैनल के आपने स्टोर पे जाना है, स्टोर पे आपको ये दिख जाएगा 50 समूह प्रैक्टिस पेपर फुल लेंथ, 20 की हिंदी, 10 रीजनिंग के, 30 जीएस करंट अफेयर और 40 उत्तराखंड Gk और करंट अफेयर। तो ये जो सिलेबस हमारा पैटर्न अपनाता है UKSSSC, उसी पर बेस्ड है। ओके, तो इनको फॉलो करें, 100% इसका बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा अपकमिंग एग्जाम में। मिलेंगे आपको जल्दी दोस्तों, अपना ध्यान रखें, अपने जीवन में एक पेड़ जरूर लगाएं। और दोस्तों जब भी आप उत्तराखंड के खूबसूरत प्लेसेस में घूमने जाते हैं तो वहाँ पे स्वच्छता का ध्यान रखें। Thank you for watching. जय हिंद, जय उत्तराखंड, शुभ रात्रि।